विकेंड पर एक ही बिल्डिंग में काम करने वाली कोब वरकर्स एक लिफ में फस जाते हैं अब इन्हें बचाने वाला दो तीन दीन तक कोई भी आने ने वाला था काहनी में ट्विस्ट तब आता है जब इनके फसने के पीछे भी एक राज दफन था हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको डाउन ये एक होलिवड की थ्रिलर मूवी एक्सप्लेंट करने वाला हूँ इसमें बहुत अच्छे ट्विस्ट आते हैं और एंडिंग में बहुत अच्छी है तो अंतक इस वीडियो को ज़रू देखिएगा अगर आप कोई वीडियो चलगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजे अब बीना किसी दरीके एक्स्प्लेंशन स्टार्ट करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और हम हमारी में ग्यारेक्टर जेनिवर को ओफिस में काम करता हो देखते हैं आज बहुत ही लेट हो चुका था उसके साथ ओफिस में कोई भी नहीं था पर फिर भी वो काम कर रही थी थोड़े दिनों पहले उसके फियांसी के साथ उसका जगड़ा हो गया था इस वाज़े से उन्होंने ब्रेक अप कर लिया था पर विकेंड पर जाकर वो उसे सप्राइस करने वाली थी इसके बारे में वो एक इमेल लिखती है पर इसे सेंड नहीं करती है क्योंकि ये एक सप्राइस था नेकसीन में हम हमारा और एक मैन क्यारेक्टर देखते है जिसका नाम है गाय ये भी यहाँ से निकलने के लिए रेडी हो रहा था ये दोनों अलग-अलग फ्लोर उबर एक ही लिफ्ट में चड़े गाय जेनिफर से मिलते उसे कमफरेबल फिल कराने के लिए जोक स्वगरा करना स्टार्ट कर देता है लिफ्ट में ड्रॉइंग बनी थी गाय ने जेनिफर को ड्रॉइंग दिखाए तभी अचानक से लिफ्ट बन हो जाती है लिफ्ट में इलेक्ट्रिसिटी थी पर फिर भी कोई भी बटन काम नहीं करा था इन्होंने अलाम विगरा दभाने की कोशिश की पर कुछ भी वक नहीं करा था लिफ्ट में जेनिफर ने कैमेरे को नोटिस किया कैमेरे में वे विगरा करते हैं पर दूसरी साइट पर कोई भी नहीं था ये फोन करकर किसी के हल मांग सकते थे पर रेंज भी नहीं आ रही थी अब इस लिफ्ट में ये पाच दिनों के लिए ट्रैप्ट है फ्राइडे सैटरेडे संडे और दो दिन की छुट्टी थी गाय ने जनिफर को कहा कि मैंने अभी अभी इस बिल्ली में जॉब जॉइन किया है उसे इस लिफ्ट के बार में जादा कुछ भी पता नहीं है जनिफर ने कहा कि कभी-कभी ये लिफ्ट आवाज करती थी शायद इसी वज़े से स्टग हो गई है गाय को अचानक से आईड़ आया कि लिफ्ट के उपर से ये एक्जिट हो सकते है हर लिफ्ट में एक्जिट होने के लिए कुछ ना कुछ तो हता है उसने खुद खोलने की कोशिश की पर उसकी इतनी हाइट नहीं थी फिर वो छुक कर जेनिफर को उपर की सिलिंग चेक करने के लिए कहता है जेनिफर के चेक करने के बाद भी ओपन नहीं हो रहा था इन्होंने बहुत राया कि आपर कुछ भी नहीं हुआ एक गंडा बीद गया और जेनिफर रेलाइस करती है कि अब उसकी फ्लाइट उसने मिस कर दिया वो गुसा होगे और सारी चीजों को गालिया देने लग गे उसे ब्यास लगी थी तो गाये ने उसे अपनी बॉटल दिये जेनिफर उसका पानी पेने से मना कर दिया पर गाये ने कहा हमारे पास एक तो एपानी है दूसरी वाइन की बॉटल अब तुम डिसाइड करो वो मजाग में कहता है वाइन की बॉटल ओपन करने के लिए मेरे पास ओपनर भी है जेनिवर ने भी अपनी पर से निकाल कर उसे एक ओपनर दिखाया इस पर ये दोनों बहुत अस्ते हैं उसने विरबानी पी लिया था वो गाये को एस जेश चर एक चॉकलेट डे दिया उसने कहा अब हमें सारी चीज़ एकदम तोल माप कर यूज़ करनी चाहिए हम यहाँ बर शायद पास दिनों के लिए फशे रह सकते हैं अब इसके बाद और चार घंटे पीट गए थे उसे पी करना था पर गाये के सामने इस तरीके से टॉलेट करना है उसे अजीब लगता है गाये ने फिर उसे एक बॉटल दी कहा कि एक नैचरल चीज़ है इसमें कोई भी शरम करने की ज़रूरत नहीं है उसे मूडने के लगती है और फिर टॉलेट कर लेती है उसने अब रियालिटी को एकसेप्ट कर लिया था कि अब यहाँ फसे रहेंगे लीफ में जो ड्राइंग बनी थी उसी ड्राइंग को कम्प्रीट कर लेती है जनिफर गाय से बुछती है क्या तुम्हारी कोई भी गल्फेंड वेगरा नहीं जो तुम अगर घर पर न आओ तो पुलिस को कॉल करकर तुम्हारे बारे में पता करेगी मैट कहता है कि ऐसा कोई भी नहीं है जनिफर ने भी अपने फियांसे के बारे में उसे कहा उसे सप्राइस देने वाली थी तो फियांसे को भी उसके आने के बारे में कुछ भी पता नहीं था ये दोनों रेलाइस करते हैं कि वो कितने सेम है गाय ने फिर वाइन की बॉटल खोल ली टाइम पास करने के लिए दोनों एक दूसरे के ड्राइंग बनाने लगते है गाय ने जनिफर की बहुत ही अच्छे से ड्राइंग बनाई थी पर जनिफर उसके एक फणी से ड्राइंग बनाती है जनिफर को इसके लिए बुरा लगा और हो गहती है तुमने मेरी जो पिक्चर बनाई इसे में मेरी प्रोफाइल पिक्चर रहूंगी बाते करते करते खाने पर डिसकस करने लग गये तुने भुगे थे तो जेनिवर ने कहा कि सब्जेक्ट हम चेंज करते है अलग-अलग टॉपिक पर डिसकस करते हुआ एक दुसरे के पार्टनर के साथ क्रीजी स्टोरी ये बताने लग जाते है जेनिवर कहती है कि एक बार में मेरे बॉइफरेंड के साथ लाबररी में इंटिमेट हुई थी मैट पहले तो बहुत ही शर्मा रहा था पर बाद में हो कहता है कि मेरी एक कोवर कर थी हम एक बार ड्राइव पर गए थे वही पर इंटिमेट हुए थे ये सब बताते हुए उसे जेनिवर के लिए फिलिंग सा गए जेनिवर को भी इससे कोई भी प्रॉलम नहीं था फिरे दोनों यही पर इंटिमेट हो जाते है इंटिमेट होने के बाद गाई ने जेनिवर से गा यह तुम्हारे प्यार में पढ़ सकता हो यह बाद जेनिवर को बहुत ही अजीब लगी वो उसे गहती कि हमारे बीच में जो भी हुआ इसके बारे में हम भूल जाएंगे वो अपने फियांसे से बहुत प्यार करती थी उसके पास वापस जाना चाहती थी गाई को इस बात ने बहुत हर्ट कर दिया गहता है मुझे लगा था कि हम दोनों में एक कनीशन है क्या तुम्हें कुछ भी फील नहीं हुआ जनिवर ने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है उसके फियांसे के साथ बहुत सालों से थी तो उनमें एक अंडरस्टैंडिंग थी जनिवर की यह सब बाते सुनकर एक बंड लिफ्ट में होने की बावचूत एक दूसरे से बहुत ही दूर है इस सारा गाय महसूस करता है उसके आग में असो आ गए थे जनिवर उसे कहती है हम एक दूसरे को सही तरीके से जानते भी नहीं अजानक से गाय का बिहेवियर चेंज हो गया वो अपने मोबाइल में उसे CCTV फूटेज दिखाता है कहता है कि मैं रोज तुमें देखता हो तुम जब काम बराती हो काम से जाती हो हर रोज में तुमें ही देखता रहता हो वो एक्चुल में इसी बिल्डी में सिकुरिटी गार्ड है उसने पहले जनिवर को जुट कहा था किसी building में moje accountant है उसने convince किया कि सब कुछ मैंने plan किया था वो Jennifer के साथ एक दूसरे को जानने के लिए chance चाता था वो जाता था कि Jennifer उसे पह जाने उसने सब कुछ किया था वो अपने pocket से चावी निकालता है और Liv start हो जाती है Jennifer उस पर गुसा हो गई कहती है कि अब मैं पुलिस को कॉल करूंगे तुमने जो भी क्या इसके लिए तुम्हें भूगतना पड़ेगा इस सुनने के बाद गाये ने लिफ बंड कर दिया जेनिफर डर कर फिर से लिफ को स्टार्ट करने की कोशिश कर दिया पर गाये ने उसे पकड लिया जेनिफर होश में आने के बाद गाये उसे कहता है एक बहुत ही अच्छा प्लान था यहां लिफ में हमारे बीच में कोई भी डिस्ट्रैक्शन नहीं था तो हमें एक दूसरे को जान पाए प्रैक्टिकली हमारे पूरी रिलेशन्शिप इस लिफ में हो गए हम एक दूसरे से मिले एक सिगार, लाइटर और एक कटर है गुसे में गाये ने लिफ का एक लाइट तोड़ दिया फिर उसे आइडिया आता है कि या लाइट बदलने के लिए कुछ ना कुछ तो वे होगा उसके पास के पॉटल से उसने छट पर मार कर उसे खोल लिया वो जैनिफर से कहता है कि तु मैं एक साथ इतना सारा टाइम स्पेंट किया मैं तुम्हें धोका क्यों दूंगी गाये फिर उसे हेल्प करने के लिए मान जाता है और जैनिफर उपर आके उपर आने के बाद जैनिफर ने उसे धोका दे दिया मैट बहुत डिस्टब हो जाता है वो कुछ भी करकर उपर आने की कोशिश करता है उसने अपने कपड़े निकाले उससे एक रसी बना कर उपर आ जाता है जैनिफर ज़रा जादा उपर जली गई थी वो डोर को पकड़नी वाली थी तब नीचे से गाया और उसे पकड़ कर फीसे लिफ्ट में लेकर आता है ये दोनों इससे इंजोर हो गए थे गाय अनकॉंशेस हो गया और जैनिफर होश में आ गई लिफ्ट तैस नहीं थी तो उसने यहाँ पर फायर अलाम को नोटिस किया गाय के गिफ्ट में से उसने लाइटर निकाल कर थोड़ी सी आग बनान के लिए कोई भी आने नहीं वाला जैनिफर जल्दी से मार कर उसके हाथ पैर बान देती है वो गहती कि हम यहाँ से जल से निकल जाएंगे पर तुम्हें सब कुछ अभी के अभी कनफेस करना पड़ेगा वो बाद में कोर्ट में जुटी सावित नहीं हो सकती तो मैटकोस न तुम बहुत भी ब्यूटीफूल थी वर मैं एक सेकुरिटी गार्ड हो इस वजह से मैं कभी भी तुम्हें अप्रोच नहीं कर पाता मैं हमेशा से सेकुरिटी गार्ड नहीं था मैं एक अकाउंटन था और बहुत सारे पैसे कमाता था जो स्टोरी मैंने तुम्हें बताई थी कि कार में मेरी कोवर कर के साथ मैं इंटिमेट हो रहा था तभी उसका एक्सिडेंट हो गया उस पर चार्ज़स लगे पर गाय के पास बहुत सारे पैसे थे तो six months में वह बाहर आ गया पर बाहर आने के बाद उसे कोई भी काम ने मिलता था स्लोली स्लोली उसके financial situation खराब हो गए और उसे security guard का काम करना पड़ा वो जैनिफर से कहता है कि मैं फिर से मेरी old life को महसूस करना चाहता था इसी वज़े से उसने सब कुछ प्लान किया Nixon में हम देखते है कि मैट के साथ काम करने वाला security guard ये अपनी girlfriend को छट दिखाने के लिए यहाँ पर लेकर आता है उसने तो छुट्टी ली थी वो वापस आने ने वाला था पर girlfriend को यहाँ लेकर आया वो notice करता है कि गाय आसपास कही भी नहीं है उसने camera में जैनिफर और गाय करकर उसे बेहुश कर देता है वो वापस आया और अपनी की उसने मैट को दे दी गाय कहता है कि उपर आओ मुझे help की जरूरत है वो आधा ही अंदर आया था तबी गाय ने लिफ को चालू करकर उसे मार डाला वो लिफ में उसकी body रख देता है जेनिफर को ले जाकर अपनी गाड़ी की ट्रंग में डाल दिया नीचे आकर उसने शावर लिया कपड़े पहने लॉबी में आकर अपने फ्रेंड की गल्फरेंड को उसने नोटिस किया वो इसके बॉइफरेंड के बारे में उसे पुछती है तो गाय ने कहा कि वो तो चला गया गल्फरेंड ज़रा सस् वो थ्रेश के अन में पेट्रोल वेगरा डाल कर जैनिफर की बॉड़ी को जला देने वाला था वो जब ड्रंग खोलता है तो जैनिफर जिन्दा थी उस पर हमला कर देती है जल्दी से गाड़ी में बैठ गी और आगे चलीगी उसने पीछे देखा तो गाए अभी जिन्दा था वो बहुत जादा गुस्सा हो जाती है रिवर्स में जोर से गाड़ी लेकर गाए को उसने मार डाला गाए को ही डिस बिर में डालकर पेट्रोल छिड़क कर मार डालती है